नमस्कार दोस्तों अपना आपका इस्टडी चैनल गुरुवाला इस्टडी चैनल में स्वागत है आज मैं आपका दोस्तरिंगु कुमार बहता हूं आज मैं आपको लेगर के आया हूं भारत का अफवात अंत्र की भारत का अफवात अंत्र है भारत के अफवात अंत्र को दो बाटा गया है एक तो हिमाले नदिया और दूसरा यानि प्रायदीब नदी तो हिमाले नदी और प्रायदीब नदी जो है इनमें जमीन आस्माना का फरक है डिफरेंस बहुत देखें हमालही नदि सदानीरा होती है जैसे कि जो हमेशा बेहती रहती है यानि पानी चलता रहता है यह कभी भी बंद नहीं होती है कहा और परायाती यह नदियां जो होती है यह सीजन बाढ़ चलती है यानी जब इनका मौसम आता है तो जब यह चलती है और जब पानी बरसात का पानी खतम हो जाता है तो यह बंद भी हो जाती है बहुत ही कम-कम चलती रहती है और बाजी-बाजी नदी बहुत सारी नदियां बंद भी हो जाती है तो इनमें यही है कि यह सदा नीरा होती है यह जो है यह जो मौसमी होती है नदिया अब देखिए सदा नीरा नदिया जो हिमाले परवत है उससे जो बहने वाली नदी आए उनको तीन भागों में बाट गया है यानि तीन अफवा तंत्र जो बड़ी बड़ी नदी आए उनको तीन भागों में बाट दे गया है नमबर एक सिंदु नदी तंत्र सिंदू नदी तंद्र है यह जो हमालय परवत्श से निकलती है और इसको लंबाई है इस नदी के नirsiniz लंबाई है 2880 किलोमेटर लगी इसकी लंबाई है टोटल लंबाई 2880 किलोमेटर है और ये पंजाब में जैसे जेलम नदिया है और चिनाब है रावी है ये पंजाब में यानि पंजाब पंजाब कहा जाता है अब देखिए दूसरा तंत्र है गंगा नदी तो गंगा नदी जो तंत्र है ये हिमाले परवस से निकलने वाली है अलक नंदा और भागे रती देव प्रियाग स्थान से निकलती है अलक नंदा और भागे रती जो नदियां है दोनों एजिया मिलती है देव प्रियाग पर और फिर वहां से निकलती है ये नदिया गंगा वन के तो इस नदी की जो लं सब्सक्राइब के यह इना के सब और सब्सक्राइब का-धा करता है चांब्डाय ॉप और सभूत नमें नियों से बिलjakर अफवा तो बुक्त-असमार झाल्य भी दिया सायम में Сबने बोहत नतियां पर दो इत्वार के चैने और इस सबने इसको भारत की सबसे 75 नदी माना जाता है अब देखिए दोस्तों यह ब्रहामपुत्र नदी ब्रहामपुत्र नदी तंत्र यह जो है अवाचल प्रदेश से इसकी जो लंबाई मानी जाती है लगबाग तोटल लंबाई यह है यह बहुत सारी जैसे मानस नदी है इसमें बहुत सारी नदी समाती है और यह बहुत सारी नदी समाती है अब देखिए यह प्रायदीफ नदी तंत्र है प्रायदीफ नदी तंत्र की जो वह होती है नदिय जा होता है वो वह होता है यहीं सेमंदर में सब्सके में जा कर के मिरती हैं मिरी करें यहChat दार होती है धरारों में तरबी निकल जाती stalk और यह नदी जायतर हमारी रिए यह जो सबसे लंबी नदी प्राय दीविय भारत की वह गोधावरी नदी को बोड़ी गंगा नाम से भी जाना जाता है और यह जो नदिया होती है यह जाले तर यह बंगाली की खाड़ी में ही भैती है इसके बीखरी दो नदी जो होती है जो तापती और नर्मादा नदी वह इसके बीखरीद बहती है यानि पस्चिम की तरफ को बहती है जो गुझरात में जाकर के गिरती है देखे इस नदी में और इमाले नदी में एक डिफरेंस है इनका धाल जो होता है इनका धाल जो होता है वह सबंदर किनारे आ करके मंद बनाती है यानि की डिफ्सक्र牌 गरती जो होती होती है तरफ कुछाग करके लिकिन एस चौäl जो है वह एक डिल्गंट की उसमें जाकर भी किरता है तो वहां पर कोई आपरती नहीं बनाती हैं यह रहे है अब यह पर शाथा और नदी होती है मोस में में और यह पहुती-ë तो दोस्तों यह आपको मैंने जो नतियों के बारे में समझाया है यह आपको समझे में आ गया होगा अच्छी तरीका से और हमारे इस चैनल को लाइक करें सब्सक्राइब करें थैंक्यू धन्यवाद